HPV DNA Test Cervical Cancer Screening के लिए एक आनुवानशिक परिक्षण है ग्रिवा कैंसर एक गर्भाशे के मुग का कैंसर है जो गर्भाशे की शुरुवात होता है स्री प्रजनन प्रणाली का एक हिस्सा Cervical Cancer के वैश्विट बोज का एक चत्हाई हिस्सा भारत में है ग्रिवा कैंसर भारत में 52 महिलाओं में से एक की मौत का कारण माना जाता है और 30 से 69 वर्ष की उम्र की महिलाओं की कैंसर मौत का 17 प्रतीशत हिस्सा होता है अच्छी खबर ये है कि गर्भाशे ग्रिवा कैंसर को रोका जा सकता है यदि आप इस बिमारी की फैमली हिस्ट्री रखते हैं या यौन सकरिये हैं या यौन गतिविधी की प्रारंपिक शुरवात है या कई यौन भागिदारों के साथ शामिल हो तो आपको टेस्ट कराना चाहिए यदि आप धूमरबान करते हैं प्रतिरक्षा कम है या संड्रक्षन की उप्योग में अन्यमित हैं या पांच साल से ज्यादा समय तक गर्ब निरुधक गोलियां ले रहे हैं तो आप भी खत्रे में हैं असमान्य पैप स्मीर टेस्ट या ग्रिवा के असमान्य समस्या के साथ या ग्रिवा की समस्या वाली महिलाओं को HPV स्क्रीनिंग करनी की सलह दी जाती हैं यदि आपके पैप स्टीटस सामान्य हैं और आपके HPV परिक्षन नगरात्मग हैं तो आप फिर से परिक्षन के लिए 5 साल प्रदिक्षा कर सकते हैं असमान्य कोशिकाओं को कैंसर बनने में 10 से 15 साल लगते हैं HPV एक साइलेंट इंफेक्षन है और संक्रमित व्यक्दी शायद ही किसी लक्षन को विक्सित करता है पैप स्मियर और अब उन्नत HPV DNA टेस्ट जैसे परिक्षन गरिवा कोशिकाओं में HPV संक्रमण की जाच के लिए पून प्रमानित तरीके हैं HPV DNA टेस्ट सैंपल क्लीनिक सेटिंग में स्री रोग विशेशक के द्वारा या आप स्वैम नमूना किट की उप्योग से एकत्रित कर सकते हैं सेल्फ सैंपलिंग किट ब्रश, स्वैब और कंटीनर समीत निर्देशक के साथ आता है टेंपॉन की उप्योग जैसे ही गर्भाशे तक ब्रश को योनी से डालने की आवशक्ता होती है ग्रिबा के कोशिकाओं को एखटा करनी के लिए ब्रश को तीन-चार बार गोला कारगुमा कर स्क्राब करें अब ब्रश को धीरे-धीरे हटाएं और इसे कंटेनर के अंदर रखें पॉजिटिव HPV DNA टेस्ट कैंसर का सकरात्मक संकेत नहीं देता यह ग्रिबा कैंसर के बढ़ते जोखिम का संकेत देता है हाइब्रिड क्याप्चर टू तकनीक और ब्योकर, डीजीन, HPV, DNA टेस्ट, 98 प्रतीशत से अधिक संवेदन शीलता के साथ सर्वाइकल कैंसर स्क्रीनिंग में गोल्ड स्टांडर्ड प्राप्त है यहें US FDA अनुमोदित और Europe CE चिनहित है Self Sampling Collection Kit भी उपलब्द है